अगर आपको लगता है कि रात के आस्मान को आपकी निहार सकते हैं, इनसे मिलिये ये दंग भी यानी गोबर के कीडे जो हमारी आकाशगंगा मिलकीवे गेलक्सी को देख सकते हैं। इस गोबर के कीडे की अंतरिक्ष के साथ किये गे कारनामों को देख कर आप हैरान हो जाओगे हम इनसानों की आखे तो सिर्फ विजिबल लाइट को ही देख सकती हैं। लेकिन जानवरों की आखे लाइट के कुछ ऐसे भाग को भी देख सकती है जिसे हम नहीं देख सकते हैं, ऐसे में इन जानवरों के लिए ये दुनिया बिल्कुल ही अलग दिखाई देती हैं, हमारे लिए ये दुनिया रंगीन है तो कुछ जानवर ब्लैक एंड वाइट दु तो दोस्तों चलिए जानते हैं कि इन जानवरों की आपों से ये दुनिया और व्रम्हान कैसे देखते हैं, जानने के लिए इस इंट्रस्टिंग वीडियो को पूरा जरूर देखें, दोस्तों एक अंधे इंसान के लिए दुनिया बिल्कुल अलग है, उसके लिए विजिबल अत्रंगी दुनिया को ही हम देख सकते हैं, लेकिन प्रकाश का एक काफी बड़ा भाग अपने अंदर अत्रंगी दुनिया को छुपाए हुए हैं जिसे हम नहीं देख सकते, रंगीन दुनिया में जीते हैं हमारी पृत्वी पर ही मौजूद अलग-अलग जानवर जैसे ग बिल्ली ब्राउन येलो और ब्लू शेड में दुनिया को देखती हैं, बिल्ली का नाइट विजन हमसे च्छ गुना ज्यादा होता है, येलो लाइट में चीजों को आसानी से देख सकती है, एक बिल्ली यूवी लाइट को भी देख सकती हैं, ऐसे में बिल्ली आसमान में हम से ज्यादा देख पाएगी. दोस्तों अगर हम बात करें एक मेधक की तो मेधक को दुनिया कुछ ऐसी दिखाई देती है. अगर आपने इसे ध्यान से देखा हो तो मेधक को वोही चीज़े दिखाई देती है. जो हिलती डूती हो अगर कोई चीज स्टेटिक हो तो मेधक को बहुत दिखाई नहीं देगी अगर मेधक को नाइट स्काई दिखाया जाए तो मेधक को रात का आसमान भुंधला नजर आएगा यहो सकता है कि उसे यह दिखाई ना दे क्योंकि यह बिल्कुल स्टेटिक है अगर हम समुद्री जीवों की बात करें तो मचलियां हम इनसानों की तरह लगभग सभी कलर्द देख सकती है लेकिन एक ऐसी मचली भी है जो ब्लेक एंड वाइट यूनिवस में रहती है यानि जो किसी भी कलर को नहीं देख सकती सिवाए ब्लेक और वाइट के यह मचली कोई और नहीं बल्कि समुद्र की सबसे खतरना प्रोटेक्टर चाक है शार्प मचली को सब कुछ ब्लेक एंड वाइट दिखाई देता है अगर शार्प नाइट स्टाई को देख पाए तो उससे यह भी ब्लेक एंड वाइट नजराएगा हमारी लिस्ट के अगले मेंबर टाइल्स की बात करें यानि सापों की तो साहप की आखे आखे हैं ही नहीं बल्कि यह थमल ग्लास की तरह है यह सिर्फ बीट को डिटेक्ट करती है इस वज़े से साप के लिए दुनिया सिर्फ रेड औरंज और यलो कलर में ही होती है यानि साप गर्म चीजों को डिटेक्ट करने में सक्षम होते हैं अगर उनके सामने ठंडी चीजे होनगी तो साहप को पता ही नहीं चलेगा ऐसे में अगर साप को नाइट स्काई दिखाया जाए तो उसे कुछ भी दिखाई नहीं देगा हम कह सकते हैं कि साहप के लिए अंतरिक्ष एक्जोस्ट ही नहीं करता है अगर हम बात करें गिर्गिट की तो एक गिर्गिट को लगभग दुनिया हमारी ही तरह दिखाई देती है लेकिन इसके पास एक अलग शक्ती होती है एक गिर्गिट अपनी दोनों आँखों को इंडिपेंडेंटलि ये मूउग कर सकता है और एक समय मेद दो चीजों पर एक साथ फोकस कर सकता है ऐसे में एक गिर्गिट भी लगभग हमारी ही तरह नाइट सिकाई को देख पाएगा लेकिन इंडिपेंडेंटली दोनों आपों से अलग-अलग स्टॉस को देख पाएगा आज से पैसक मिलियन साल पहले धर्ती पर मौझूद डाइनोसौर की बात करें असानी से देख सकते हैं। आप जानकर हैरान वो सकते हैं कि कबूतर नेविगेशन के लिए धर्ती की मैगनेटिक फील्ड की भी मदद लेते हैं। अगर हम बोर्ड की बात करें तो इन सब का राजा है इगल यानी बात। एक बांस की नजर काफी जबरदस्त होती है। ये हमा काफी उचाई से बाज देख लेता है। और उसे पलक जपकते ही पकल लेता है एक बात देव किलोमिटर की दूरी तक फोकस कर सकता है। अगर हम दंग बीटल के पास चलें यानी गोबर के कीड़े की आँखों से दुनिया देखें। तो ये भाई साहब पोलर आइज लाइ लाइट को डिटेक्ट कर सकते हैं इस वजह से यह हमारी गैलक्सी को देख सकते हैं। कुछ साइंटेस्ट ने जब इन पर रिसच की तो पाया की। रात के समय में मिलकी वे गैलक्सी की लाइट का इस्तेमाल करते हुए ये गोबर के कीड़े स्ट्रेट लाइन में जा रहे यानि मिलकी वे की लाइट को नेविगेशन के लिए इस्तेमाल करते हैं। दोस्तों अगर हम बात करें एक दो की तो एक दो रेड और औरंज कलर को नहीं देख सकता बल्कि उसके लिए दुनिया भी। और वाइलेट शेड में होगी अगर एक दो को नाइट स्काई दिखाया जाए तो प्रॉबबिलिटी बहुत से ब्लू और वाइलेट शेड में द दोस्ता है। यही वजह है कि घोडे की आखों के आजू-बाजू में आखों को इस तरह ब्लॉक किया जाता है ताकि वो सिर्फ सामने फोकस कर पाए। लेकिन घोडे के विजन में एक दिक्कत है इसके आखे साइड में होने की वजह से इसका विजन बीच में ब्लॉक जैसे कि यह किसी खिर्की से देख रहा हूँ अगर घोरे को नाइट्स का दिखाया जाए तो इसे अंतरिक्ष का खीकी विजन दिखाए देगा जो की परहेग्रेलों और ब्लू शेर में दिखाए दे। अगर हम बात करें सबसे जबरदस्त विजन की यानि मच्छर मक्की की आखों से दुनिया को देखे तो इसमें आपको एक सुपर पावर मिलेगी। इनकी आखें हजारों लेंस से बनी होती हैं जिन्हें ओ मैथेरियम कहा जाता है। ये यूवी रैज को देख सकते हैं और साथ ही यह चीजों को काफी स्लो मोशन में देख सकते हैं जोकि इनकी इस स्थिती में इनके लिए लगभग टाइम फ्रीज जैसा हो जाता है। मतलब अगर आपको इनका विजन और स्पीड मिल जाए तो आपको कोई नहीं पकड़ पाएगा। अब शायद आपको समझ आ गया होगा कि मच्छर और मक्खी को मामा इपना मुश्किल क्यों होता है लेकिन दोस्तों अलग-अलग जानवरों की आँखों से दुनिया को देखने के बाद क्या आपके मन में यह सवाल नहीं उचता कि आखिर वास्तव में सच क्या है जो हम देख रहे हैं सच वो है या जो यह जानवर देख रहे हैं अगर हम शायद की तरह black and white दुनिया में होत अगर हमारी आखें इन सभी light को देख पाए और हमारा ब्रेल अगर सभी light की frequency को interpreter कर पाए तो आप पागल भी हो सकते हो क्योंकि हमारा दिमाग एक साथ इन सभी frequency को interpreter नहीं कर पाएगा और यह information हमारे दिमाग को confuse कर देगी ऐसे में हमारे दिमाग को भी बोल होना पड़ेगा यह जानने के लिए कि सभी frequency को detect करने पर हम क्या देख पाएंगे अगर evolution की बात करें तो अलग अलग जानवरों की आखें उनके surrounding वातावरन की condition के अनुसार बोलगो हुई है ऐसे में जिन planet पर जिस light की मौझूग्गी जादा है बहा के जीवों की आखें हम से बिलकुल भारत के सबसे स्वच शहर इंदौर में plot और घर लेने के लिए हमसे contact करे 9555-92483 दिये गए mobile नंबर पर call करें अधिक सोचे मात call करें और online ही अपना plot book किजिए और अपने future को bright बनाए और चैनल पर नए हो to subscribe जरूर करें धन्यवाग